4.2 गतियों के ग्राफ Graphs of Motion अब तक हमने औसत चाल और वेग की बात की है पर क्या हम किसी वस्तु की ताक्षनिक चाल अथवा वेग पता कर सकते हैं? आईए इसे ग्राफ द्वारा समझते हैं अपूर्वा के घर से विद्ध्याले तक की यात्रा के आंकडे सारणी क्रमांग तीन में दिये गए हुए हैं अपने ग्राफ कागस पर X अक्ष पर समय और Y अक्ष पर दूरी रखें और उनके पैमाने तै करें पैमाने को ग्राफ के उपर दाएं कोने पर लिख लें अब इन आकडों के अनुसार बिंदू अंकित करें इन सभी बिंदूओं को जोडने वाली सरल रेखा, स्केल, पैमाने की सहायता से खीचे यह ग्राफ अपूर्वा के घर से स्कूल तक की यात्रा का ग्राफ है याद रखें यह बनाया गया ग्राफ और इस अध्याय के आगे के सारे ग्राफ तै की गई दूरी वा समय के ग्राफ हैं ना की यात्रा के रास्ते के अब इस ग्राफ से बताएं अपूर्वा ने पहले दो मिनट में कितनी दूरी तै की? अपूर्वा ने दूसरे दो मिनट में कितनी दूरी तै की क्या ये सभी दूरियां बराबर है जब कोई वस्तू समान समय अंतराल में समान दूरी तै करती है तो उसकी गती एक समान गती कहलाती है और ऐसी गती के लिए दूरी और समय का ग्राफ एक सरल रेखा में होता है घर से विद्ध्याले तक पहुँचने में अपूर्वा की चाल क्या थी? ग्राफ से ये कैसे ग्यात होगी समझते हैं ऐसा करने के लिए दूरी समय ग्राफ चित्र चार में एक बिंदू A ले बिंदू A से X अक्ष के समानांतर एक रेखा AB तथा बिंदू B से Y अक्ष के समानांतर एक रेखा खीचे जो बिंदू C पर मिलती है और इस प्रकार एक त्रिबुज ABC बनाती है अब ग्राफ पर रेखा AB समयानतराल T2 माइनस T1 को बताता है जबकि रेखा BC दूरी S2 माइनस S1 को बताता है हम ग्राफ से देख सकते हैं कि वस्तू A से B बिंदू तक जाने में T2 माइनस T1 समय में S2 माइनस S1 दूरी तै करती है अतह वस्तू की चाल निम्न प्रकार से व्यक्त की जा सकती है V बराबर S2 माइनस S1 बते T2 माइनस T1 यदि हमें किसी ख्षण वस्तू की चाल क्या है जानना हो तो हम उस बिंदू पर ग्राफ की ढाल नापकर यह पता कर सकते हैं